असलाम वालाइकूम और रहमतुल्ह वरकातु इत्याहद दिन्में आप सभी का खैर मगदम हिजाब को लेकर किस तरह से एक नफरत का जहर माशरे में फैलाए जा रहा है इसकी एक और निसाल आज देख सकते हैं कि अलिगर्ड उत्रप्रदेश अलिगर्ड में बुर्क्या को मतलब इसके पीछे वह जान बूच कर इस मामले को इतना सुलकता रखना चाहते हैं ताकि इनको सियासी मुफाथ हासिल हो सके हिजाब मामला मुस्तकिल जा रही है सभी जानते हैं कि महस्त सियासी मुफाथ हासिल करने के लिए या फिर एक समाज को जान बूच कर हिरासा करने के लिए हिजाब मामले को तूल दिया जा रहा है दरासल हिजाब मामला कहना ही गलत है क्योंकि केसरी इशारा चानक पहन कर माहोल को आलूदा बनाने वाले काउन थे यह बीविप किस सियासी पार्टी से मनसूब है लेकिन इसे हर रोज बड़ा चड़ा कर पेश किया जा रहा है अदालत का फैसला आना बाकी है और शायद इसमें वक्त भी लग सकता है लेहादा कुछ कॉलेजिस अब नर्में इख्तियार करते हुए भी देगी जा रही है लेकिन दूसरी तरह एतजाज करने वालों पर मुकदमें भी दायर किये जा रहा ह बच्चों के घरवालों ने महज ओड़नी या दुपट्टा ओड़कर बैठने की गुजारिश की ती लेकिन कहीं तो इसमें गरत फैमिया है या जान बुझ कर इस तरह रवया इक्तियार किया जा रहा है समझने की जरूत है इस मसले को ऐसे वक्त में उचाना गया है कि जब बाहर कर दिया जाता और पहले से ही मेडिया मौजूद रहती है क्या मसले को इतना बड़ा बनाने से पहले कॉलेज इंतजामिया प्रिंसिपल बैठकर मामिले को सुल जा नहीं सकते थे लेकिन अधालत के फैसले की दलील देते वे दुपट्टा तक पहनने ना देना क्या व भी देखा होगा कि कॉलेजिस के गेटों पर बुर्खा निकालने के लिए कहा गया और बुर्खा निकालने की वीडियोस को वाइरल भी क्या गया अदालत से अब तक पैसला नहीं आ रहा है कुछ लोगों ने तो चुनाव खत्म होने तक हिजाब का मावला चलता ही रहेगा का वही अब बिंदी, कुंकुमा और सरस्थी पूजा या गनिश की पूजा या तस्वीरे लागाने पर भी सवाल उठाए जाए जाए करनटक के तुमकूर में लड़कियों ने हिजाब पर एतजाज किया था अब इन लड़कियों पर भी मुकदमे दायर किये गए क्योंकि एतजाज भी लोकतंत्र का हिस्सा है, खैरकूल मिलाकर मामिला अब भी सुलकता नजर आ रहा है, क्या वाकई चुनाओ के मद्दे नजर ही इसे बढ़ावा दिया जा रहा है वही दूसरी वहर हिजाब को बाहरी मुलकों से शेय मिलने की बाद भाजपा और फिरका परस्ताक्तिक कर रहें, साथ में मेडिया भी इस तरह के प्रपोगंडे बनाने में उनकी हिमायत करती नजर आ रहें, मतलब हर मामिले को हिंदू-मुसलिम पर लाकड़ा कर दिया में 38 लोगों को फांसी की सजा सुनाई गई, 14 अफरादों को उम्रकायत दी गई, यकीन जो भी जुर्म करता है, उसा सजा मिलनी चाहिए, कोई भी मुसलमान धमाकों की हिमायत नहीं करता ना, पहले क्यार ना आगे करेगा, लेकिन वहीं दूसरी वहर, गुजरात फसाद के मदे नजर 8000 से भी जायद मुसलमानों का कटले आम किया गया, सेंकड़ औरतों के अस्मत रेजी की गई, और कटले आम करने के बाद, अपने आपको महला ना प्रताब समझने वाले बाबू बजरंगी, जिसने खुद कटले आम करने की बाद, खुले आम कबूल की थी, लेक 37-38 लोगों को फांसी की सजा देना मुल्कित तारीक में पहली बार का आ जा रहा है, इस केस को रेरेस्ट आप रेर केस के तोर पर देखा जा रहा है, जुर्म कोई भी करे, इंसाब जरूर मिलना चाहिए, अगर हम्दाबाद धमाकों के मुझरिमों को सजा दी गई है, तो घुजराद फसाद वालों को क्यों जमानत दी जाती है, मतलब इंसाब के तराजू का तवाजन बरकरार होना जरूरी है, हिजाब मामला भी अब शक्क के दायरे में आता दिखाई दे रहा है, जान बूज कर के इस रिशार को पहन कर आने वाले, यूँ ही अचानक नहीं प्रिया जा रहा है ताके चुनाओं में भी हिंदो मुस्लिम नफरत के सहारे एक्तदार हासिल कर सके, इत्तिहाद देखने लिए शुक्रिया, अल्हा आपीस। झाल